Tata Chemicals के लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है। आइए चलकर विश्लेषण करते हैं। दो बढ़िया खबरें लेके आए आपके लिए। यहां पर फिच ने, जो रेटिंग एजेंसी है, कंफर्म कर दिया है Tata Chemicals को फिर से डबल बी प्लस पर, जो कि एक आउटलिंक आउटलुक उनका स्टेबल बता रहे हैं। मल्टीपल फैक्टर्स हैं इस बिहाइंड में, और इन्होंने कहा है जो लीडिंग पोजीशन है ये world third largest ash producer है, one of the key reason जिसकी वजह से इन्होंने इसको बताया है और स्टेबल आउटलुक बताया है, क्योंकि ऑपरेशन मैट्रिक्स जो है इनकी काफ़ी अच्छी आ रही हैं। पूरे की जो फैक्टर्स हैं इसको बढ़ाने के लिए सबसे पहले जैसे हमने बताया third largest soda ash producer in the world, volume बहुत अच्छी तरह से पिक होंगे क्योंकि डिमांड अब इस प्रोडक्ट की बढ़ती जा रही है अक्रॉस द ग्लोब, और ये क्योंकि एक मेजर सप्लायर है इंडिया में भी और बाहर भी, तो इसका एबिटा अभी approximately three point two three sorry two point five X के आसपास इन्होंने प्रोजेक्ट किया है आने वाले तीन सालों के लिए। तो ये इंपैक्ट इसका पॉजिटिव रहेगा स्टॉक पर हमारे हिसाब से। जो हमारा एनालिसिस है उसमें एक हमने रिपोर्ट को भी स्टडी किया है। आइए जरा चलकर पहले रिपोर्ट को ही देखते हैं। तो रिपोर्ट का मतलब कह रहे हैं कि एक global international soda ash market की स्टडी की गई है जिसमें Tata Chemical, यूबी और अदर कंपनीज इंक्लूडेड हैं। इस स्टडी को इन्होंने बताया है कि 2022 से 2028 तक सात सालों के अंदर इसका प्रोजेक्शन किया है। इन्होंने पिछले डाटा को लिया, पिछले कई सालों के डाटा को लिया और उसके बाद इन्होंने ये प्रोड्यूस किया है। जो इसका मार्केट का वेरियस एप्लीकेशन है, glass, chemical, soap and detergent, metal processing, और इसमें दोनों तरह के light and heavy soda specific companies में बात की है। Tata Chemical इसमें इंक्लूडेड है और अदर कंट्रीज की कंपनीज भी इसमें इंक्लूडेड हैं यहां पर। तो इस सब के चलते हुए ये छह के छह कॉन्टिनेंट में इन्होंने स्टडी किया है और बताया है। अगर आपको कांटेक्ट करना है तो रिपोर्ट के लिए यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ये यूएसए की कंपनी है। इन्होंने बताया है कि आने वाले तीन सालों से पांच साल के अंदर यहां पर अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह परसेंट सी ए जी आर इस ऐश, सोडा ऐश की डिमांड बढ़ेगी। तो ये स्टॉक मार्केट के लिए काफी अच्छी खबर रहेगी जिस स्टडी के हिसाब से हम आपको यहां पर बता रहे हैं। आगे चलकर आप इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। <coughs> डिलीवरी वॉल्यूम पिकअप शुरू हो शुरू होगा तो स्टॉक मार्केट के भी वॉल्यूम बढ़ेगा। आइए जरा चलकर टेक्निकल व्यू देखते हैं स्टॉक का क्या चल रहा है। करंट भाव ऑलमोस्ट एक हजार रुपए टच कर दिया है Tata Chemicals ने। अगर इसको देखें तो काफी अच्छा बाउंस बैक दिखाया है, आठ सौ रुपए से पच्चीस परसेंट इजाफा दिखा दिया है, कंसिस्टेंटली ऊपर चलता जा रहा है। देखिए नीचे यहां पर था, काफी लोग कह रहे थे नीचे गिरेगा, बट यहां से काफी अच्छा यूटर्न दिखाया और एक हजार का लेवल पहुंच गया है। एक हजार पचास इसका एक रेजिस्टेंस की तरह से काम करेगा। इसने पहले भी यहां पर एक बार रेजिस्टेंस लेके नीचे गिरा था, तो इसको अपने चार्ट पर मार्क करके रखिएगा। यहां पर थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग लाजमी बन जाता है इतने लेवल पर। बुलिंजर बैंड का डायरेक्शन ऊपर को चल रहा है, बैंडविड्थ यहां पर काफी कम है, दस के आसपास बैंडविड्थ है, तो इसका मतलब ये कंसोलिडेशन अभी थोड़ा और चलाएगा, फिर उसके बाद अप मोमेंटम चलेगा।
सुपर ट्रेंड ने बाय सिग्नल जनरेट करके रखा हुआ है, स्टॉप लॉस 939, जिसने भी खरीदा है सुपर ट्रेंड के बेसिस पर इसको 939 का स्टॉप लॉस जरूर बना के रखिएगा। और यहां पर अगर हम बात करें आरएसआई 61 के आसपास है। मैकडी ने यहां पर थोड़ा सा डाइवर्जन दिखाना शुरू किया है, मैकडी पे सेल सिग्नल बन रहा है इनफैक्ट यहां पर बहुत जल्दी, तो इसको थोड़ा सा करंट लेवल पर ज्यादा क्वांटिटी मत खरीदिए, बट लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप हमारी ट्रेड्स कॉपी करना चाहते हैं तो 299 का हमारा पैकेज ले सकते हैं। हम आपको रेगुलरली अपनी जो ट्रेड कर रहे हैं वो बताते रहते हैं। Please consult your financial adviser. जय हिंद, जय भारत।